ओम श्यान्ती, 10 जून 2024 के इश्वर्य महावाक्य, पहले सुनते हैं आज की मुरली से होमवर्क, बाबा ने कहा, लक्षय को सदा सामने रखू, तो दैवी गुण आते जाएंगी, अब अपनी संभाल करनी हैं, आसूरी गुणों को निकाल, दैवी गुण धारन करनी हैं, बड़ी आयू के लिए तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने की महनत करो, अपने से पूछना है, हमारे में कोई अवगुण तो नहीं है, जितना बाब को याद करेंगे, उतना सतो प्रधान बनेंगे, और आयू बड़ी होगी, फिर मृत्यू का डर निकल जाएगा, याद से द दुख दूर हो जाएंगे, अब वाइसलेस बनने की तुमको युक्ति बताती हैं, इसमें इन विकारों को अवगुणों को छोड़ देना है, कभी भी विश्यश नहीं बनना है, महान आत्मा बनने के लिए अपवित्रता की जो भी गंदी आदती हैं, वह मिटा देनी है, द बुद्धी को सब गोरक धंदों से, देधारियों से निकाल खुश्बूदार फूल बनना है, गुप्त कमाई जमा करने के लिए चलते फिरते अशरीरी रहने का अभ्यास करना है, और अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार सी, मुर्ले का सार, मीठे बच्ची, लक्षे क सदा सामनी रखो तो देवी गुण आते जाएंगी, अब अपनी संभाल करनी है, आसुरी गुणों को निकाल देवी गुण धारन करनी है, प्रशन, आयुश्वान भव का वर्दान मिलते हुए भी, बड़ी आयु के लिए कौन सी महनत करनी है, उत्तर, बड़ी आयु के लि और आयुबड़ी होगी, फिर मृत्यु का डर निकल जाएगा, याद से दुख दूर हो जाएंगी, तुम फूल बन जाएंगे, याद में ही गुप्त कमाई है, याद से पाप कट जाती है, आत्मा हलकी हो जाती है, आयुबड़ी हो जाती है, ओम शान्ती, मिठे मिठे रु बच्चूं, तुमको एक तो आयू बड़ी चाहिए क्योंकि तुम्हारी आयू बहुत बड़ी थी, 150 वर्ष की आयू थी, बड़ी आयू कैसे मिलती है, तमो प्रधान से सतो प्रधान बननी से, जब तुम सतो प्रधान थे, तो तुम्हारी आयू बहुत बड़ी थी, अभी त तुम उपर चड रहे हो, जानते हो हम तमो प्रधान बनी, तो हमारी आयू छोटी हो गई थी, तंदुस्ती भी ठीक नहीं थी, बिल्कुल ही रोगी बन गई थी, यह जीवन पुरानी है, नई से भीट की जाती है, अभी तुम जानते हो बाप हमको बड़ी आयू बनाने की बताती है, मीठे मीठे बच्चों मुझे याद करोगे, तो तुम जैसे सतो प्रधान थे, बड़ी आयू वाली, तंदुस्त थे, ऐसे फिर से बन जाओगे, आयू छोटी होने से मरने का डर रहता है, तुमको तो गैरंटी मिलती है, कि सत्यूं में ऐसे अचानक कभी मरेंग कोई भी किस्म का दुख नी होगा, और तुमको क्या चाहिए, तुम कहते हो उच पद भी चाहिए, तुमको मालूम नहीं था कि ऐसा पद भी मिल सकता है, अब बाप युक्ती बताती है, ऐसे करो, एम उबजेक्ट सामने है, तुम ऐसा पद पास सकती हो, यहां ही दैवी अपने से पूशना है, हमारे में कोई अवगुन तो नहीं है, अवगुन भी अनेक प्रकार की है, सिगरेट पिना, छीची चीजे खाना, यह अवगुन है, सबसे बड़ा अवगुन है रिकार का, जिसको ही बैड क्रेक्टर कहती है, बात कहती है तुम विशश बन गई हो, आब वाइसलेस बनने की तुमको युक्ति बताती हैं। इसमें इन विकारों को अवगुणों को छोड़ देना है। कभी भी विशश नहीं बनना है। इस जनम में जो सुधारेंगे, तो वह सुधार 21 जनमों तक चलना है। सबसे जरूरी बात है वाइसलेस बनना। जनम जनमांतर का जो बोज सिर पर चड़ा हुआ है, वह योग बल से ही उतरेगा। बच्चे जानते हैं, जनम जनमांतर हम विशश बने हैं। अभी बाप से हम प्रतिज्या करती हैं, कि फिर कभी विशश नहीं बनेंगी। बाप ने कहा है, अगर पतित बने तो सोगुणा दंड भी खाना पड़ेगा। और फिर पद भी भरष्ठ हो जाएगा। क्योंकि निंदा कराई ना, तो गोया उस तरफ चला गया। ऐसे बहुत चले जाते हैं, अर थार थार खा लेती हैं। आगे तुमको पता नहीं था कि ये धंदा विकार का नहीं करना चाहिए। कोई-कोई अच्छे बच्चे होते हैं, कहते हैं, हम ब्रमचर्ये में रहेंगी। सन्यासियों को देख समझते हैं, पवित्र था अच्छी है। पवित्र और अपवित्र, पवित्र दुन्या में अपवित्र तो बहुत रहती हैं। पाखाने में जाना भी अपवित्र बनना है, इसलिए फोरन स्नान करना चाहिए। अपवित्रता अनेक प्रकार की होती है, किसको दुख देना, लड़ना, जगड़ना भी अपवित्र करतव्य है बाप कहती है, जनम जनमांत्र तो तुमने पाप किया है, वैसा बादते अब मिटानी है अभी तुमको सच्चा सच्चा महान आत्मा बनना है, सच्चे सच्चे महान आत्मा तो यह लक्ष्मी नारायन ही है, और कोई तो यहां बनना सकी क्योंकि सब तमो प्रधान है, गलानी भी बहुत करते हैं न, उन्हों को पता नहीं पड़ता कि हम क्या करते हैं एक होते हैं गुप्ट पाप, दूसरे प्रतेक्ष पाप भी होते हैं, यह है ही तमो प्रधान दुनिया बच्चे जानते हैं बाप हमको अभी समझदार बना रही है, इसलिए उनको सब याद करती है सबसे अच्छी समझ तुमको मिलती है, कि पावन बनना है और फिर गुण भी धाणन करने है देवताओं के आगे जो तुम महिमा गाते आए हो, अभी ऐसा तुमको बनना है बाप समझाते हैं मीठे मीठे बच्चों, तुम कितने मीठे मीठे गुल गुल फूल थे, फिर कांटे बन पड़े हो अब बाप को याद करो तो याद से आयो तुम्हारी बड़ी होगी, पाप भी भस्म होंगे, सिर से बोजा हलका होगा अपनी संभाल करनी है, हमारे में क्या-क्या अवगुन है, वह निकालनी है जैसे नारत का मिसाल है, उनको कहा तुम लाइक हो, उसने देखा कि बरोबर हम लाइक नहीं है बाप तुमको उँच बनाती है, बाप के तुम बच्ची हो ना जैसे कोई का बाप महराजा होता है, तो कहींगे ना हमारा बाबा महराजा है बाबा बहुत सुख देने वाला है, जो अच्छे सोभाव के महराजा होते हैं, उनको कभी क्रोध नहीं आता है अभी तो आहिस्ते आहिस्ते सबकी कलाएं उतरती गई हैं, सबी अवगुन प्रवेश करते गई हैं, कला कमती होती गई हैं, तमों प्रधान की भी जैसे अंत आकर हुई हैं, कितना दुखी हो पड़े हैं, तुमको कितना सहन करना पड़ता है अभी अविनाशी सरजन दवारा तुम्हारी दवाई हो रही है, बाप कहते हैं ये पांच विकारतों घड़ी घड़ी तुमको सताएंगी, तुम जितना पुरुशार्थ करेंगे बाप को याद करने का, उतना माया तुमको नीचे गिराने की कोशिश करती है तुम्हारी अवस्था ऐसी मजबूत होने चाहिए, जो कोई माया का तुफान हिला ना सके रावन कोई और चीज़ नहीं है, वा कोई मनुश्य नहीं है पांच विकारों रूपी रावन को ही माया कहा जाता है आसूरी रावन संप्रदाय तुमको पहचानते ही नहीं है कि आखरीन में यह हैं कौन, यह बीके क्या समझाती है रियल्टी में कोई नहीं जानती, यह बीके क्यों कहलाती है ब्रमा किसकी संतान है, अभी तुम बच्चे जानती हो, हमको वापिस घर जाना है यह बाप बैठ तुम बच्चों को शिक्षा देती हैं, आयुश्वान भव, धनवान भव, तुम्हारे सब कामनाई पूरी करते, वर्दान देती हैं प्रन्तु सिर्फ वर्दान से कोई काम नहीं होता, मेहनत करनी है हर एक बात समझने की है, अपने को राज तिलक देने के अधिकारी बनना है बाप अधिकारी बनाती है, तुम बच्चों को शिक्षा देते हैं, ऐसे ऐसे करो पहले नंबर की शिक्षा देते हैं, मा में कम याद करो मनुष्य याद ने करते हैं क्योंकि वह जानते ही नहीं तो याद भी रोंग है कहते इश्वर सरव्यापी है फिर शिव बाबा को याद कैसे करेंगी शिव के मंदिर में जाकर पूझा करते तुम पूछो इनका अक्यूपेशन बताओ तो कहेंगे भगवान सर्व व्यापी है, पूजा करते हैं, उनसे रहम मांगते हैं, मांगते हुए फिर कोई पूछता परमात्मा कहा है, तो कहते सर्व व्यापी है, चित्र के समुख क्या करते हैं, और फिर चित्र समुख नहीं, तो कला काया ही चठ हो जाती है, भक्ती में कि कितना प्यार है स्रिक्रिष्ण के लिए कितना निर्जल आदी करती है यहां तुम पढ़ रही हो और वह भगत लोग क्या क्या करती है तुमको अभी हसी आती है ड्रामा नुसार भक्ती करते एक तम नीचे उतरते आई है उपर तो कोई चड़ ना सके अभी यह है पुरुशोत बनने के लिए पुरुशार्ट करती हूँ पीचर स्टूडेंट का सर्वेंट होता है ना स्टूडेंट की सर्विस करती है गवर्मेंट सर्वेंट है बाप भी कहते हैं सेवा करता हूँ तुमको पढ़ाता भी हूँ सभी आत्माओं का बाप है पीचर भी बनती है स्रश्ट के आदिमध्यंत का ग्यान भी सुनाते हैं यह ग्यान और कोई मनुष्य में हो ना सके कोई सिखला ना सके तुम पुरुशार्थ ही करते हो कि हम यह बनी दुनिया में मनुष्य कितने तमो प्रधान बुध्धी हैं बहुत खोफनाक दुनिया है जो मनुष्य को नहीं करना चाह ये वह करती हैं, कितना खून, डाका अदि लगाती हैं, क्या नहीं करती हैं, सो प्रसेंट तमो प्रधान है, अभी तुम फिर सो प्रसेंट सतो प्रधान बन रही हो, उसके लिए युक्ति बताई है याद की यात्रा, याद से ही विकर्म विनाश होंगे, बाप से जाकर मिलेंगे, भगवान बाप आते कैसे हैं, यह भी तुम अब समझती हो, इस रत में आई हैं, ब्रह्मा के थ्रू सुनाती हैं, जो फिर तुम धारण कर ओरों को सुनाती हो, तो दिल होती है डाइरेक्ट सुनें, बाप के परिवार में जाएं, यहां बाप भी है, मा भी है, बच्चे भी हैं, परिवार में आ जाती हैं, वे तो दुनिया ही आसूरी है, तो आसूरी परिवार से तुम तंग हो जाती हो, इसलिए धंदा आदी छोड़कर बाबा के पास रिफ्रेश होने आती हो, यहां रहते भी हैं ब्रह्मान, तो इस परिवार में आकर बैठती हो, घर में जाएंगे तो फिर ऐसा परिवार नहीं होगा, मा तो देहधारी हो जा फूल बनना है, फूल में खुश्बू होती है, सब उठाकर खुश्बू लेते हैं, अक के फूल को ने उठाएंगे, तो फूल बनने के लिए पुरुषाट करना है, इसलिए बाबा भी फूल ले आती हैं, ऐसा बनना है, गर ग्रिस्त में रहते एक बाप को याद करना है, तुम जानती हो, यह देख के संबंदी तो खलास हो जानी है। तुम यहां गुप्त कमाई कर रही हो, तुमको शरीर छोड़ना है, कमाई करके और बहुत खुशी से हर्शित मुखो शरीर छोड़ना है। गूमते फिरते भी बाप की याद में रहो, तो तुमको कभी थकावट नहीं होगी। बाप की याद में अशरीरी हो, कितना भी चक्र लगाओ, भल यहां से नीचे अबुरोड तक चले जाओ, तो भी थकावट नहीं होगी। पाप कट जाएंगे, हलके हो जाएंगे। तुम बच्चों को कितना फाइदा होता है, और कोई तो जा ना सके। सारे दुन्या के मनुश्य पुकारती हैं, पतित पावण आकर पावण बनाओ, फिर उनको मात्मा कैसे कहेंगी। पतित को फिर मात्मा थोड़ी टेका जाता है, मात्मा पावण के आगे जुकाया जाता है। पुरुशोतम संगम युग। अभी तुम पुरुशार्थ कर रहे हो राम राज्य में जाने के लिए। सत्युग है राम राज्य। सिर्फ त्रेता में राम राज्य कहीं, तो फिर सूर्य वन्शी लक्ष्मी नाराण का राज्य कहां गया। तो ये सब ग्यान अभी तुम बच्चों को मिल रहा है। नए नए भी आती हैं जिनको तुम ग्यान देती हो, लायक बनाती हो। कोई का संग ऐसा मिलता है जो फिर लायक से नालायक बन पड़ती हैं। बाप पावन बनाती हैं तो अब पतीत बनना ही नहीं है। जबकि बाप आया है पावन बनानी, माया ऐसी जबरदस्त है जो पतीत बना देती है, हरा देती है। कहते हैं बाबा रक्षा करो, वाह लड़ाई के मैदान में धेर मरते हैं, फिर रक्षा की जाती है क्या। यह माया की गोली बंदूख की गोली से भी बहुत कड़ी है, काम की चोट खाई गोया उपर से गिरे। सत्यों में सब पवित्र ग्रिस्त धरम वाले होती हैं, जिनको देवता कहा जाता है। अभी तुम जानती हो, बाब कैसे आई हैं, कहां रहती हैं, कैसे आकर राज्योग सिखाती हैं। दिखलाते हैं, अरजुन के रत पर बैठ ग्यान दिया है, फिर उनको सर्व व्यापी क्यों कहती। बाब जो स्वर्ग की स्थापना करती हैं, उन्हें ही भूल गई हैं, अभी वह स्वेम अपना परीचे देते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रुखानी बाप के रुखानी बच्चों को नमस्ते, हम रुखानी बच्चों की रुखानी बाप दादा को याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ती जी। धाना के लिए मुख्यसार, पहला पॉइंट, महान आत्मा बनने के लिए अपवित्रता की जो भी गंदी आदते हैं, वे मिटा देनी हैं। दुख देना, लड़ना, जगड़ना ये सब अपवित्र करतर्व्य हैं, जो तुमें नहीं करने हैं। अपने आपको राजतिलक देने का अधिकारी बनाना है। दूसरा पॉइंट, बुद्धी को सब गोरक धंदों से, देहधारियों से निकाल, खुशबुदार फूल बनना है। गुप्त कमाई जमा करने के लिए चलते फिरते अशरीरी रहने का अभ्यास करना है। वर्दान, अपने शुब चिंतन की शक्ती से आत्माओं को चिंता मुक्त बनाने वाली शुब चिंतक मनी भव। विस्तार, आज के विश्व में सब आत्माई चिंता मनी हैं। उन चिंता मनियों को आप शुब चिंतक मनिया अपने शुब चिंतन की शक्ती द्वारा परिव परतन कर सकती हो जैसे सूर्य की किर्णे दूर दूर तक अंधकार को मिटाती हैं ऐसे आप सुब चिंतक मनियों की शुब संकल्प रूपी चमक वाकेर्णी विश्यों में चारों और फैल रही हैं इसलिए समझते हैं कि कोई स्प्रिच्वल लाइट गुप्त रूप में अपन कारिय कर रही है यह टचिंग अभी शुरू हुई है आखरीन ढूंडते ढूंडते स्थान पर पहुँच जाएंगी स्लोगन बाप दादा के डारेक्शन को क्लियर कैच करने के लिए मन बुद्धी की लाइन क्लियर रखो अच्छा ओम शान्ती